हेलो एवरीवन, मेरा नाम है दानिश और आप देख रहे हैं technology island. और इस video के अंदर मैं बात करने वाला हूं Galaxy m21 के बारे में। मैं इसको यूज़ कर रहा हूं काफ़ी टाइम से और ये मोबाइल कैसा है मैं इस video में बताने वाला हूं। मुझे क्या अच्छी बातें लगी, क्या बुरी बातें लगी, मतलब फुल रिव्यू इस video में होने वाला है इसका। तो इस video में इसी के बारे में बात करते हैं, तो जल्दी से इस video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसकी बात करता हूँ फ्रंट की, मतलब हम पहले फ्रंट पर आ जाते हैं, क्योंकि जब आप इसको बॉक्स से निकालते हैं ना, जो आपकी नज़र है वो इसके डिस्प्ले पर पड़ती है। और सीरियसली इसका डिस्प्ले बेस्ट है इस प्राइस रेंज के अंदर। अगर आप चौदह पंद्रह हज़ार रुपये के मोबाइल ढूंढ रहे हैं और आपको बेस्ट डिस्प्ले चाहिए तो ये बहुत कमाल का डिस्प्ले मुझे लगा है। ये 6.4 इंच के साथ आता है, full HD display, super AMOLED display. तो एमोलेड डिस्प्ले मिल पाना इस प्राइस रेंज में लगभग नामुमकिन है Samsung के अलावा। सिर्फ एम आई ए थ्री देता है, लेकिन वो भी सेवन ट्वेंटी पिक्सल्स के साथ आता है, फुल एच डी डिस्प्ले नहीं आता है। तो फुल एच डी और एमोलेड डिस्प्ले चाहिए तो इसके अंदर बहुत ही बढ़िया डिस्प्ले, मतलब जो कलर है वो बहुत ही रिच और वाइब्रेंट है, मतलब बहुत ही अच्छा है। अगर मैं बात करूँ, मैं पोको एफ वन यूज़ करता हूँ तो उसके सामने ये डिस्प्ले बहुत ज़्यादा बेहतरीन है, मतलब लिटरली दिल जीत लेता है आपको। यूट्यूब अगर नेटफ्लिक्स कर रहे हैं, सब कुछ देख रहे हैं तो बहुत अच्छी क्वालिटी देखने को मिलती है, मतलब ज़बरदस्त क्वालिटी देखने को मिलती है। और यही डिस्प्ले पे आपको ऊपर एक ईयरपीस मिल जाता है, मतलब कॉल पे बात करने के लिए मिल जाता है। और इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, मतलब लिटरली डिसेंट क्वालिटी है। आप रेगुलरली यूज़ कर सकते हैं आराम से, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती, कोई नॉइस वगैरह नहीं आती है, कोई कम आवाज़ की शिकायत नहीं होती है, बहुत बढ़िया से इसकी कॉल क्वालिटी होती है। यहाँ पर आपको 20 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है। और सीरियसली बात करूँ तो जो कैमरा है वो काफ़ी अच्छा है, मतलब 20 मेगापिक्सल काफ़ी अच्छा है। जो इसका पुराना मॉडल था एम थर्टी एस, उसके अंदर आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता था, लेकिन इसके अंदर 20 मेगापिक्सल का वो फ्रंट कैमरा मिलता है। और जो ये इन्फिनिटी you जो इनका नाम है, Samsung जो बोलता है इन्फिनिटी you, तो बहुत ही माइनर सा बस आपको ये ही कैमरा देखने को मिलता है, बाकी पूरी स्क्रीन है। तो ये क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी है। जो इससे आप हैं वो आप बोके मोड भी ले सकते हैं, मतलब पीछे का ब्लर कर सकते हैं। यहाँ पर आप एक दो सैंपल देख सकते हैं कि कैसी इसकी क्वालिटी है। मुझे काफ़ी सही लगी इस प्राइस के अंदर और मतलब बहुत प्यारा डिस्प्ले है। और बात करूँ, यहाँ पर आपको कुछ नीचे पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं, यहाँ पर आपको स्पीकर ग्रिल मिल जाती है, यहाँ पर आपको माइक मिल जाता है जिससे आप बात करते हैं या वॉइस रिकॉर्ड करते हैं। और यहाँ पर आपको यूएसबी टाइप सी देखने को मिल जाता है, जो कि आप यूएसबी टाइप सी लगा सकते हैं। और यहाँ पर आपको मिल जाता है हेडफोन जैक, जो कि बहुत अच्छी बात है। और अगर मैं इसकी बैक पर आ जाऊँ तो बैक आप देख सकते हैं कि जितनी अच्छी इसकी फ्रंट है उतनी अच्छी इसकी बैक नहीं है, क्योंकि यहाँ पर आपको कोई भी गिलास या मेटल फिनिश देखने को नहीं मिलती है। ये पूरी की पूरी प्लास्टिक बिल्ड है, मतलब आप इसको मतलब बता सकते हैं कि प्लास्टिक है। और ये जो फ्रेम है साइड का वो भी प्लास्टिक फ्रेम है, तो ये पूरी चीज़ प्लास्टिक की है। लेकिन एक चीज़ मुझे बड़ी अच्छी लगी एक चीज़ के अंदर कि इसमें लिखा हुआ है मैन्युफैक्चर्ड इन इंडिया, मतलब ये इंडिया के अंदर बना है, जो कि अच्छी बात है कि मेड इन चाइना वगैरह नहीं, तो अच्छा लगता है कि इंडिया के अंदर बना है। और जो बैक पर आपकी सबसे पहली नज़र जाएगी वो जाएगी आपकी इस कैमरा पर, मतलब ये जो कैमरा मॉड्यूल है यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा देखने को मिलता है, मतलब ये एक नॉर्मल कैमरा है, एक वाइड एंगल है और एक आपका मैक्रो वाला है। इसका जो मेन कैमरा है वो फोर्टी एट मेगापिक्सल है एफ टू पॉइंट ओ पे और ये ट्वेंटी सिक्स एम एम का है। और जो अल्ट्रा वाइड है, जो इसका ज़्यादा वाइड वाला है, वो आपका आठ मेगापिक्सल का कैमरा है एफ टू पॉइंट टू पर, जो है ट्वेल्व एम एम का। और जो लास्ट कैमरा है वो पोर्ट्रेट वाला है, मतलब जो आपका पीछे का बैकग्राउंड ब्लर कर देता है जिससे आपका थोड़ा डी एस एल आर वाला लुक आ जाता है, तो वो है। लेकिन इसके अंदर कोई भी मैक्रो लेंस नहीं है, मतलब मैक्रो वाला नहीं मिलता है जिससे आप बहुत ही करीब वाले फोटोज़ ले सकते हैं। मुझे उसका इतना यूज़ नहीं लगता, लेकिन अगर होता तो अच्छा होता, लेकिन वो आपको M31 में मिलता है, m21 के अंदर वो आपको नहीं मिलता है। और जो बैक कैमरे की क्वालिटी है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अल्ट्रा वाइड में कैसा है और उसमें कैसा है नॉर्मल मोड में, तो आप ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। और इसका जो ब्लर वाला फीचर है, मतलब ये कैसे कितना अच्छा ब्लर करता है वो भी आप देख सकते हैं। जो इसकी क्वालिटी है वो मुझे काफ़ी अच्छी लगी, मतलब काफ़ी जो कलर है वो काफ़ी वाइब्रेंट है, मतलब मुझे ऐसे कलर अच्छे लगते हैं जो प्रोसेसिंग में थोड़े वाइब्रेंट हो जाते हैं, जो उनकी सेचुरेशन है वो थोड़ी बढ़ जाती है, तो वो वाले मुझे फ़ोटोज़ थोड़े अच्छे लगते हैं और वैसा ही इसमें लगा है। लेकिन मुझे एक चीज़ बुरी लगी बस इसके अंदर कि अगर काफ़ी तेज़ धूप है और अगर आप फ़ोटोज़ ले रहे हैं तो वो उस पर लाइट इतनी ज़्यादा आ जाती है कभी कभार कि वो फ़ोटो अच्छा नहीं लगता, मतलब कभी कभार, मतलब हर बार नहीं, कभी कभार होता है। तो ये चीज़ मुझे इस कैमरा में थोड़ी सी बुरी लगी। और इसके साथ आपको एक फ्लैश भी देखने को मिल जाती है जो कि काफ़ी सही है, पर मैं फ्लैश के साथ फ़ोटोग्राफी का इतना बड़ा फ़ैन नहीं हूँ। और यहाँ पर अगर बात करूँ, यहाँ पर आपको मिल जाता है एक फिंगरप्रिंट स्कैनर और ये सीरियसली काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मैंने लगाई, मतलब ये लगाया और ये खुल जाता है, मतलब ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट है और काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट है। तो मैं जब भी इसको लगाता हूँ ये काम करता है, बस तब काम नहीं करता जब भी काफ़ी ज़्यादा गंदा हो जाता है या आपकी उंगली गंदी है तो ऑफकोर्स काम नहीं करेगा। लेकिन जो हीटअप की वजह से जो मेटल बॉडी के फिंगरप्रिंट स्कैनर होते हैं वो काम नहीं करते, लेकिन ये हर बार काम करता है, तो ये बहुत अच्छी बात है इसकी। और बात करूँ मैं इसकी स्पीकर क्वालिटी की तो डिसेंट सी है, कोई कोई ख़ास इतनी नहीं है कि बहुत ज़्यादा लाउड हो रहा है और आराम से आप इसको ढक सकते हैं क्योंकि साइड में आपको मिलती है तो बड़े आराम से ढक जाती है, तो वो प्रॉब्लम होती है। और ऊपर आपको नॉइज़ कैंसिलेशन माइक देखने को मिल जाता है। इसके अंदर आपको ट्रिपल स्लॉट देखने को मिलता है, मतलब दो सिम और उसके साथ माइक्रो एसडी कार्ड भी आप डाल सकते हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है, मतलब तीनों चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। और बात करूँ अब इसके अंदर की बात कर लेते हैं, ये सारी बातें तो बाहर बाहर की हो गई, अब इसके अंदर की बात कर लेते हैं कि इसके अंदर क्या है। तो इसके अंदर आपको मिलता है एक्सिनोस नाइन सिक्स डबल वन आपको इसके अंदर देखने को मिलता है, जो कि टेन नैनोमीटर पे बेस्ड है। अच्छा प्रोसेसर है, गेमिंग करा देता है। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि थोड़ा पुराना प्रोसेसर हो चुका है, लेकिन काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। ये चीज़ अगर थोड़ा लेटेस्ट दे देते तो ज़्यादा अच्छा होता, लेकिन काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। और इसके जीपीयू की बात करूँ तो माली G seventy two M P three आपको इसके अंदर प्रोसेसर देखने को मिलता है, प्रोसेसर कहना सॉरी जीपीयू देखने को मिलता है, जो कि एक साल पुराना हो चुका है, लेकिन अच्छा है, मतलब आपको गेमिंग करा देता है। पबजी भी अगर आप इसके अंदर खेलेंगे तो अच्छे खेल सकते हैं, आराम से पबजी इसके अंदर खेल सकते हैं। बिल्कुल आप हाई सेटिंग्स के अंदर तो नहीं जा सकते ऑफकोर्स, लेकिन आप एक अच्छी मतलब स्मूथ पर आप पबजी खेल सकते हैं बड़े आराम से। हाँ, हीटअप हो जाता है थोड़ा, ये अच्छी बात है कि प्लास्टिक है तो इतना हीटअप नहीं होता, लेकिन फिर भी ये हीटअप हो जाता है। ये जो कैमरा का मॉड्यूल है ना, इस साइड ये हीटअप होने लगता है, पता नहीं क्यों। जब आप इसको पबजी तकरीबन आधे एक घंटे खेलना खेलने लगते हैं लगातार, तो ये पता नहीं क्यों हीटअप होने लगता है।
मुझे ऐसा लगा है क्योंकि जब भी पबजी खेला है तो ये जगह हीटअप होने लगी है, लेकिन पबजी की परफॉर्मेंस अच्छी देती है और बहुत बढ़िया देती है। तो इसमें शिकायत तो नहीं है प्रोसेसर के अंदर, लेकिन थोड़ा बेहतर हो सकता था तो अच्छी बात थी। लेकिन इस प्राइस रेंज के अंदर आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। और इसकी जो की फीचर है, जो कि मैंने अभी तक जिसके बारे में बात ही नहीं करी है, जो है इसकी सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी। लिटरली बहुत बड़ी बैटरी है, मतलब यार क्या बोलूँ, इसकी बैटरी इतनी बड़ी है कि मुझे अपने जो पोको एफ वन की बैटरी है, जो फोर थाउजेंड मिली एम्पायर की बैटरी है, वो मुझे हल्की लगने लगी है। लेकिन इसको यूज़ करने के बाद इसकी बैटरी मुझे काफ़ी हल्की लगने लगी है, क्योंकि दो दिन का यूसेज तो इसमें बहुत आराम से निकल आता है। मतलब सीरियसली मैंने कल चार्ज करा था, कल सुबह आठ बजे मैंने इसको चार्ज पे लगाया था, और यहाँ पर आप अभी देखेंगे तो फिफ्टी वन परसेंट बैटरी है, मतलब अभी आधी भी नहीं गई, मतलब लमसम आधी चली गई है, फिफ्टी परसेंट हो चुकी है। और ये कल आठ बजे मैंने इसको चार्जिंग पे लगाया था, मतलब निकाल दिया था सुबह आठ बजे, और अब दोपहर के दो बज रहे हैं, मतलब दोपहर के दो, अगला दिन है और अभी भी आधी बैटरी है। मैंने इस पर यूट्यूब वीडियोस देखी, थोड़ा बहुत गाने वाने सुनना, मतलब फ़ोटोज़ खींचना, ये सब मैंने करा, और इसमें मुझे और कॉल पे बात करी तो इसमें मुझे बहुत ज़बरदस्त बैटरी मिली। मतलब बैटरी के मामले में तो इससे अच्छा मोबाइल हो ही नहीं सकता इस प्राइस रेंज के अंदर। मतलब बैटरी अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए ना, इस मोबाइल को आप आग बंद करके खरीद सकते हैं अगर आपको बैटरी और एक अच्छा डिस्प्ले चाहिए। मतलब मल्टीमीडिया वाला हिसाब चाहिए ना आपको, सिर्फ मीडिया स्ट्रीमिंग करनी है आपको, नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम, यूट्यूब, ये सारी चीज़ देखनी है, तो ये मोबाइल मतलब ज़बरदस्त है उस चीज़ के अंदर, मतलब सीरियसली ज़बरदस्त है और बहुत बढ़िया है। और ये चार जी बी और छः जी बी वाले वेरिएंट के साथ आता है, आप चार जी बी भी ले सकते हैं, जो कि चौंसठ जी बी की मेमोरी उसके साथ आती है। और ये जो छः जी बी वाला है, ये वाला वेरिएंट है, वो छः जी बी वाला है, जो कि आपको एक सौ अट्ठाईस जी बी के साथ मिलता है। और ये जो कलर है, इसके दो कलर आते हैं, एक ब्लैक और एक मिडनाइट ब्लू है शायद, मे बी ब्लू है, मतलब पता नहीं कोई भी कलर का नाम बोल देते हैं, लेकिन ये ब्लू है। ये ब्लू आ गया था मेरे पास, मुझे ब्लैक चाहिए था, लेकिन चलो कोई बात नहीं, ब्लू आ गया था, लेकिन ब्लैक थोड़ा ज़्यादा अच्छा मुझे कलर लगा, लेकिन ब्लू भी काफ़ी अच्छा है, आप ले सकते हैं। और सच बता रहा हूँ, बैटरी इसकी ज़बरदस्त है, मतलब सीरियसली बहुत ज़बरदस्त है। या फिर ट्वेंटी what तो कम से कम देखने को मिलती है, लेकिन फिफ्टीन what मेरे हिसाब से ये चीज़ मुझे बुरी लगी कि फिफ्टीन what की फास्ट चार्जिंग इसके साथ आती है, तो वो मुझे चीज़ बुरी लगी। दूसरी चीज़ की बात करूँ जो मुझे बुरी लगी, वो ये लगी कि अभी ट्वेंटी ट्वेंटी चल रहा है और जो इसकी प्रोटेक्शन है ये कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री है, मतलब थ्री कितना पुराना है। मतलब अगर मैं इस कंपटीशन की बात करूं तो कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास आपको अराउंड सिक्स तो देखने को मिल जाता है, अगर सिक्स भी नहीं मिल रहा है तो फाइव तो देखने को मिलता है, तो इसके अंदर थ्री देखने को मिल रहा है, लिटरली काफ़ी पुराना है। तो ये चीज़ मुझे इसके अंदर अच्छी लगी कि भाई पंद्रह हज़ार में कम से कम कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव तो दो, सिक्स नहीं दे रहा हो कम से कम फाइव तो दो, आप तो थ्री दे रहे हो यार। तो वो चीज़ मुझे इसके अंदर बुरी लगी। अब इसकी जो अच्छी बातों की बात कर लेते हैं कि इसमें क्या अच्छी बातें हैं। अच्छी बातें बहुत सारी हैं तो मैं बताता हूँ। पहली बात तो इसका डिस्प्ले, इस प्राइस रेंज में आपको इससे अच्छा डिस्प्ले नहीं मिल सकता, ये लिख के दे रहा हूँ भाई, इससे अच्छा डिस्प्ले आपको देखने को ही नहीं मिल सकता। बहुत ही बढ़िया है, कलर कंट्रास्ट अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, विजिबिलिटी भी अच्छी है सनलाइट में, सब कुछ मतलब बहुत बढ़िया है इससे है। आप इसको Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 9 Pro, Realme 6 Pro, इन सबसे आप कंपेयर नहीं कर सकते सीरियसली। ये ज़बरदस्त डिस्प्ले, मतलब सीरियसली बहुत। और इसकी दूसरी चीज़ इसकी बैटरी, मतलब बैटरी और डिस्प्ले टॉप क्लास है, मतलब लिटरली टॉप क्लास है। बैटरी इसकी ज़बरदस्त है, दो दिन का बैटरी बैकअप बहुत आराम से दे देगी। और आप मीडिया बहुत ज़्यादा कंज्यूम करते हैं, आप Netflix, Amazon Prime, Hotstar, YouTube ये सब बहुत देखते हैं, तो ये मोबाइल तो पक्का आपके लिए है। इसका जो कैमरा है वो भी पंद्रह हज़ार रुपये की रेंज में बहुत अच्छा है, मतलब सीरियसली काफ़ी अच्छा है, मुझे कोई शिकायत देखने को नहीं मिली। लेकिन बस हाँ एक चीज़ है कि कभी कभार जो इमेज है वो ओवर एक्सपोज हो जाती है, ज़्यादा लाइटनिंग आपको मिल रही है तो सनलाइट में, तो लैंडस्केप में थोड़ी सी दिक्कत करती है। लेकिन अगर आप नॉर्मल फोटोज़ खींचते हैं सारे सारे तो ज़बरदस्त है, मतलब बढ़िया है इस प्राइस रेंज में। इसका जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो भी अच्छा है, जो इसका 20 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है वो भी बहुत अच्छा है, और मतलब परफॉर्मेंस भी आपको अच्छी मिलती है। मैं आराम से यूज़ कर रहा हूँ इसको, मुझे एक भी प्रॉब्लम नहीं आई है इस मोबाइल के अंदर। परफॉर्मेंस के मामले में हर एक चीज़ बढ़िया है, इसकी साउंड क्वालिटी भी सही है। मतलब आप तो वैसे भी गाने कौन सुनता है स्पीकर पे, हेडफोन लगा के सुनता है, और इसके अंदर हेडफोन जैक है तो आप तो गाने सुन ही सकते हो। तो ये सारी चीज़ें हैं जो मुझे इसके अंदर अच्छी लगी, बुरी लगी। अब इसको आपको ख़रीदना चाहिए कि नहीं ख़रीदना चाहिए, एक हम सिंपल सी बात कर लेते हैं। तो अगर आपका बजट है बारह से पंद्रह हज़ार रुपये, आप बारह से पंद्रह हज़ार रुपये खर्च कर रहे हैं तो आपको ख़रीदना चाहिए, बिल्कुल ख़रीदना चाहिए, क्योंकि मेरे हिसाब से ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा डिवाइस है। अगर आप बहुत ज़्यादा प्रो हैं गेमिंग के अंदर तो मैं बोलूँगा कि भाई इसको इतना ज़ोर मत डालो बेचारे को, दूसरे आप थोड़ा सा पैसा डाल दो ज़्यादा सा, या फिर दूसरा बाकी रियलमी, रेडमी ये सब लोग तो हैं ही मार्केट के अंदर, तो आप उनकी तरफ जा सकते हैं। लेकिन अगर आप मीडिया कंज्यूम करते हैं, आपको नॉर्मल वर्क है, या आप थोड़ा बहुत पबजी भी खेलते हैं, एक घंटा पबजी खेल लेते हैं दिन का, तो ये आराम से हैंडल कर लेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली इसके अंदर आपको, मतलब कहीं से भी आपको नहीं लगा। बस हाँ इसकी प्लास्टिक बिल्ड शायद आपको थोड़ा सा फ़र्क कर सकती है, लेकिन उसके लिए आप केस चढ़ा सकते हैं इसके ऊपर, मतलब आप केस चढ़ा सकते हैं जिससे इसकी प्लास्टिक बैग थोड़ी सी छुप जाएगी और खूबसूरत भी हो जाएगा। कोई अच्छा सा केस ले लीजिए, जो इसका ये जो केस है वो कैपेवर, कैपे सही से प्रोनाउंस कर रहा हूँ तो उसका है पाँच सौ रुपये का आया था, अच्छा केस है, तो आप ये भी यूज़ कर सकते हैं इसके साथ, जिससे आपकी ग्रिप भी अच्छी हो जाएगी और मोबाइल गिरने के चांसेस भी कम हो जाएंगे और प्लास्टिक बैग भी छुप जाएगी। लेकिन अगर आप इसकी जगह M31 लेने का सोच रहे हैं, पहले तो ये बात कर लेते हैं कि जो इसका चार जी बी वेरिएंट लें या छः जी बी वेरिएंट लें। मेरे हिसाब से चार जी बी ज़्यादा सही है, क्योंकि वो बारह हज़ार रुपये में मिल रहा है, बारह या साढ़े बारह में मिल रहा है कुछ ऐसी, तो वो ज़्यादा अच्छा है। और अगर आप छः जी बी ले रहे हैं तो आप छः जी बी भी ले सकते हैं, लेकिन मैं छः जी बी को इतना नहीं करूँगा कि छः जी बी, छः जी बी, छः जी बी लीजिए। मुझे नहीं, मुझे नहीं लगता कि छः जी बी की ज़रूरत है, क्योंकि आपको इतने भारी टास्क इसमें करने वाले नहीं है कि छः जी बी रैम की ज़रूरत पड़े।
चार G B more than enough होगी आपके लिए। लेकिन अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये लूँ या M31 ले लूँ, क्योंकि अगर छः जी बी वाला लेते हैं तो एक दो हज़ार रुपये डाल के आप शायद एक हज़ार रुपये डाल के M31 आ रहा है उसके अंदर six G B sixty four G B वाला वेरियंट, तो मेरे भाई वो मत लेना। मैं सीरियसली बोल रहा हूँ, अगर आप सोलह हज़ार रुपये के अंदर जा रहे हैं और आप M31 लेने का सोच रहे हैं, मत लेना। उसकी जगह मैं बोलूँगा आप Realme six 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 pro, मतलब Realme 6 ले लें, अच्छा सिक्स या सिक्स प्रो, प्रो तो नहीं, सिक्स ले लें। उसके अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले देखने को मिलता है। हाँ, सुपर एमोलेड नहीं मिलता, लेकिन 90 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले भी बहुत कमाल का है। अगर आपने एक बार 90 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले यूज़ कर लिया तो 60 हर्ट्ज़ पे आपको दोबारा यूज़ करना बहुत मुश्किल पड़ जाएगा, और वो बहुत बढ़िया है। उसके अंदर जो गेमिंग भी है वो थोड़ी M31 से बेहतर होगी, हर एक चीज़, कैमरा भी उसका M31 से बेहतर है, तो वो ऑल ओवर M31 से ज़्यादा अच्छा है। तो M31 तो मत लेना, मतलब M31 के लिए तो सीरियस नो है। इसका जो प्राइस रेंज है बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार, मतलब अगर चार जी बी रैम का वेरिएंट ले रहे हैं तो वो तो पैसा वसूल है, क्योंकि बारह हज़ार रुपये के अंदर आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले, छः हज़ार मिली एम्पायर की बैटरी, अड़तालीस मेगापिक्सल का कैमरा जो कि काफ़ी अच्छी फोटो शूट करता है, और जो आपका फ्रंट कैमरा है बीस मेगापिक्सल का जो कि बहुत बढ़िया है। तो भाई M21 पक्का अच्छी डील है, आपको इससे अच्छा नहीं मिल सकता। लेकिन उसकी जगह अगर आप M31 लेने की सोच रहे हैं अपना प्राइस बढ़ा के, तो मेरे भाई M31 मत लेना, क्योंकि सेम प्रोसेसर है। M31 लेने जा रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ नीचे डाउनग्रेड कर लो, क्योंकि उसके अंदर आपको 64 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है, लेकिन इतना बड़ा फर्क नहीं मिलेगा क्योंकि उसके अंदर क्वाड कैमरा सेटअप है, उसके साथ मैक्रो वाला जो है वो भी आता है। लेकिन मैं आपसे बोलूँगा M31 पे पैसा बर्बाद मत करना, आप पैसे बचा लेना और M21 ले लेना। लेकिन अगर आपको सोलह हज़ार से ऊपर का ही मोबाइल लेना है तो M21 मत लेना। Realme या Xiaomi के मोबाइल हैं, Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 9 Pro, आपका Realme 6 या Realme 6 Pro, मतलब आप इतने सारे मोबाइल हैं, आप उनमें से ले लीजिए, 31 पे पैसा बर्बाद मत करना। तो ये था ऑल ओवर रिव्यू। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी मजेदार वीडियोस लाता रहता हूँ। तो मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए spread peace, love and happiness.